samar singh, और वो भी एकदम लाइव, मतलब आपको कुछ पूछना होगा ना तो वो भी पूछ सकते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबका भी और इनका भी स्वागत करते हैं सर।
नमस्ते, प्रणाम, सबका स्वागत है Unn Media में और आपका भी स्वागत है।
वैसे तो स्वागत हमें करना चाहिए, लखनऊ में स्वागत बराबर। <laughs>
लखनऊ में अपना भी घर है तो हम हमारा भी कर्तव्य बनता है कि मैं भी आप लोगों का स्वागत करूं।
क्या बात है। वैसे तो अभी अभी हमें खबर मिली कि समर जी शूटिंग कर रहे हैं और यकीन नहीं होगा कि मात्र 100 मीटर की दूरी पे हमारे ऑफिस के ये शूटिंग कर रहे थे। तो भाई हुआ तुरंत पकड़ा जाए। मेरे मन में एक सवाल था जो मुझे इनसे पूछना है। सर पता है आपको सवाल क्या है?
क्या है?
कि samar singh को इतना गुस्सा क्यों आता है?
<laughs> लोगों को लगता है कि हमको गुस्सा आता है, लेकिन हम गुस्सा वाले हैं ही नहीं। सब लोग जानते हैं कि नहीं, हमारा तो सबसे प्यार से ही रहता है, सबको भैया भैया करके हम काम करते हैं। और खुशी की बात यह है कि देखिए, आपको भी नहीं पता था, किसी को नहीं पता था कि आपके ऑफिस के बगल में हम शूट कर रहे हैं, तो ये तो बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
बराबर आप लोग मिलते रहेंगे, प्यार मिलता रहेगा।
लेकिन 2-3 दिन से जो हमें samar singh का रूप देखने को मिल रहा है, ये कभी भी इंडस्ट्री में देखने को नहीं मिला है कि samar singh, अ, कभी किसी को इस तरह से, अ, अ, बात किए हों या गुस्सा प्रकट किए हों, यहाँ तक कि गाना तक बना डाला आपने।
देखिए, बात वहाँ नहीं है, बात यहाँ है कि दिल में वाली बात है कि हम सम्मान करना जानते हैं और प्यार से हमको रहना है, इंडस्ट्रीज में काम करना है। और मेरे मन में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं होती है। मैं खुद चाहता हूँ कि सब लोग एक होके काम करें, samar singh करे ना करे वो कोई फर्क नहीं पड़ता है। मेन बात यह है कि हमारी इंडस्ट्रीज बहुत प्यारी है और यहाँ सब लोग मिल के काम करेंगे तो ये बहुत बड़ा बनने बन जाएगी, हमारी इंडस्ट्रीज बड़ी बन जाएगी। और आज गानों को देखिए, फिल्मों को देखिए तो बड़ी से बड़ी कंपनियां सब हाथ डाल रही हैं, सब एक से बढ़ के एक गाने भी आ रहे हैं, सबके आ रहे हैं, न कि हमारे ही, न कि कई लोगों, सबके आ रहे हैं अच्छे अच्छे गाने। तो अच्छा लग रहा है देख के कि नहीं, पहले जो वीडियो, वीडियो बनते थे गानों के या फिल्मों के वीडियो बनते थे तो कम बजट के होते थे, लेकिन आज के डेट में भोजपुरी एक नंबर पे चल रहा है। तो हम लोगों को सबको मिल के करना है।
बिल्कुल, I think मिलने से ही भोजपुरी आगे बढ़ेगा। से निरहुआ जी का एक बात मुझे याद है, निरहुआ जी ने कहा है जो ये विवाद चल रहा है वो भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में नहीं, एल्बम इंडस्ट्री में विवाद है, क्योंकि होता है ना कि किसी के गाना अगर अच्छा चला गया और थोड़ा सा ट्रेंडिंग में आ गया तो लोगों को वो ईर्ष्या होती है, तो विवाद एक तरह से एल्बम इंडस्ट्री में है। और आप भी, अ, शुरुआत अपना करियर एल्बम इंडस्ट्री से किए, तो इस बात से आप कितना सहमत रखते हैं?
नहीं, उन्होंने बहुत अच्छा बात बोला और वो हमारे आदर्श हैं, हम बचपन से देखते आए हैं और बहुत प्यार करते हैं दिनेश भैया। और वो जब भी किसी को कुछ बोलना होता है वो बहुत अच्छे से समझाते हैं, बहुत सुलझे व्यक्ति हैं। तभी तो आज तक उनके बारे में कोई किसी से भी पूछ लीजिए आप कि नहीं निरहुआ भैया के बारे में कोई कुछ बोले, नहीं, वो बहुत सुलझे व्यक्ति हैं और जो बोलते हैं तो हम लोग खुद सुनते हैं उनकी बातों को, उस पर भी विचार करते हैं। कुछ नहीं समझ में आता है तो फ़ोन करके पूछ लेना कि नहीं भैया ये समझ में नहीं आ रहा है। तो बस अच्छे से रहना है, काम करना है और कोई विवाद नहीं, कोई कुछ नहीं।
अब तो विवाद खत्म हो गया ना, क्योंकि अब खेसारी जी ने भी सामने से सॉरी बोला सबको कि उनका वो मतलब नहीं था जो वीडियो में था।
नहीं, बस अपने को कोई नहीं, सब लोग मिल के रहे।
कड़वाहट खत्म हुई कि नहीं हुई?
कुछ नहीं, हम काम करने वाले हैं, हम गुंडा बदमाश थोड़ी हैं। तो रह गई बात की काम करना है, सबको अच्छे से रहना है और कोई विवाद ना हो, सब लोग एक रहें, नेक रहें, बस यही हमारी इंडस्ट्री बहुत प्यारी है, खूब काम करें सब लोग।
वैसे आप लोग तो शांत हो गए हैं, विवाद एक तरह से देखा जाए तो जब खेसारी जी का लास्ट वीडियो आया तो समझे कि चलो कवर अप हो गया, कुछ आपने बोला कुछ उन्होंने बोला, आखिर में वो सॉरी बोले कि वो कुछ और कहना चाह रहे थे। लेकिन इसके बाद अब अक्षरा जी जाग गई हैं, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
मैंने तो देखा नहीं है वीडियो और मुझे किसी के बारे में कुछ बोलना ही नहीं है। वो मुझे खुद नहीं अच्छा लगता है कि मैं किसी के बारे में कुछ बोलें। अगर उन्होंने कुछ बोला है तो उनका सम्मान है और नारी फर्स्ट, तो वो, वो अधिकारी हैं बोलने की, क्योंकि हम लोगों से ज़्यादा सीनियर हैं और उनको भी हम लोग बहुत पहले से देखते आ रहे हैं। और तो अपने सीनियर को बस देख, देख के सीखना है कि नहीं कौन क्या कर रहा है, कौन क्या बोल रहा है, अच्छा करना है।
अच्छा, मैं बता देती हूँ कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने पहले लाइव में भी एक चीज़ बोली थी और एक बार और एक और इंटरव्यू में भी वही बोला कि जो 4-5 लोग हैं जो दूसरे के दम पे कूद रहे हैं, लाइक एग्जांपल पवन जी हो, खेसारी जी हो, तो उनके दम पे कूद रहे हैं, जो खुद को सुपरस्टार कह रहे हैं। बेसिकली 4 दिन आए हैं, 4 गाना गाए हैं, इससे ज़्यादा वो लोग ना कुछ किए ना कुछ आगे पता नहीं कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, अगर यही एटीट्यूड उनका रहा तो।
तो ये तो 4 दिन और किसी दूसरे के दम की बात अगर है तो सब लोग देखते हैं कि कौन 4 दिन से आया है। हमको भी इस लाइन में 20 साल हो गए हैं काम करते हुए और शायद वो हम हमारे बारे में लोग नहीं जानते होंगे कि नहीं मैं भी इस इंडस्ट्रीज में काम करता हूँ, कभी कुछ किसी को बोला नहीं। और छोटे कलाकार हैं हम लोग <laughs> और किसी के बारे में बोलना ठीक नहीं है, उनकी अपनी सोच है और मैं किसी के दम पे नहीं कूदता हूँ। मैं आया हूँ तो अपने मेहनत से आया हूँ, अपने दम पे आया हूँ और मैं हमेशा अपनी चीज़ों को सबसे अलग रखा है कि नहीं हमारे गाने अलग होंगे, हमारी, हमारा कॉन्सेप्ट अलग होगा।
तो हम कॉपी पेस्ट वाले नहीं हैं।
बिल्कुल।
हम सोचते हैं कि नहीं कुछ अलग लाएँ, कुछ बड़ा लाएँ या छोटा ही लाएँ, लेकिन अलग हो, लोग देखें। इतने गाने आए, आप लोग देखिए कितना बड़ा-बड़ा गाना हुआ, हारमोनियम ढोलक के गाने, देसी गाने।
जी, जी।
तो ये 4 दिन की तो बात नहीं है।
बिल्कुल और I think इसीलिए आपको सब देसी स्टार भी कहते हैं।
कोई स्टार नहीं है, हम बस इन लोगों के प्यार हैं, दर्शक लोग जिसको प्यार देते हैं। और मैं खुद ही चाहता हूँ कि अलग काम करें, सबसे हट के काम करें। मेरे मन में कोई किसी के प्रति द्वेष की भावना नहीं रहती है। मैं खुद चाहता हूँ कि जो भी गाने बड़े हों, हमारे भोजपुरी के बिलियन में जाएँ, मिलियन में जाएँ, तब तब ना हम बढ़ेंगे, बड़े बड़े होंगे। हम आपस में लड़ने से थोड़ी बड़े होंगे। कोई किसी को कुछ बोल दे, किसी को कुछ बोल दे। आज तक जितना भी विवाद, बहुत सारा विवाद हुआ है, कभी samar singh का तो किसी से विवाद नहीं हुआ था, या कभी samar singh ने किसी को टूट के भी नहीं बोला।
अच्छा एक और चीज़ कंफर्म करना, क्या सच में आप खेसारी लाल जी के पास 150 गुंडे लेके पहुँचे थे? बनारस में?
अब हम आपको कैसे बताएँ? <laughs> आप पता कर आप पता कर लीजिएगा कि हम जहाँ भी जाते हैं, रहते हैं, तो हम हमारे पास कितने लोग रहते हैं, ये आप किसी से भी पूछ सकती हैं।
ये सच बात है क्या?
और हमको गुंडा गुंडा बदमाश लेके जाने की क्या ज़रूरत है?
मुझे वही समझ में नहीं आया कि आखिर ऐसा क्या बोल दिया कि samar singh पहुँच जाएँगे 150 लोगों को लेकर।
हमसे ज़्यादा उनको कौन प्यार करता है? <laughs> हमसे हम हमसे ज़्यादा कौन प्यार करता है? उस उस वीडियो में भी आप देखे होंगे कि न्यूज़ अ, आवाज़ बदल के न्यूज़ बना लीजिए, ये कर लीजिए, वो कर लीजिए। मेरी कोई ये भावना नहीं है किसी के प्रति, न होगी, न होगी।
मतलब इसमें सच्चाई नहीं है।
और बस काम करना है, वो सीनियर हैं और महादेव सबको आगे बढ़ाएँ, सबको सद्बुद्धि दें कि नहीं सब लोग अच्छा करें। हम तो किसी को नहीं कुछ बोलते हैं ना, को, कोई विवाद में हमको पड़ना है।
चलिए तो यहाँ तो समर जी ने साध्य कर दिया, बस काम करना है, मेहनत करना है कि उसी का खाएँगे, विवाद करके और कोई फ़ायदा है नहीं।
नहीं, नहीं।
इस वक्त आप लखनऊ में हैं और बताइए हमारे दर्शकों को कौन-सी फ़िल्म की शूटिंग अ, चल रही है इस वक़्त?
ये एक फ़िल्म हम लोग कर रहे थे बस्ती में, तो 5 दिन का इसका काम बचा हुआ था, तो वही शूट कर रहे हैं। और इसके बाद एक फ़िल्म फिर हम लोग यही लखनऊ में ही शूट करेंगे। तो अभी लगातार काम जारी है और सब नाम बता दिए।
मतलब बहुत सारी फ़िल्में कर रहे हैं।
जी।
सर ये रिमोट वाले पे आएगा कि थिएटर वाले पे आएगा?
<laughs> आप लोग जहाँ चाह देंगे, हम कह रहे हैं कि हम रिमोटे में हैं तो ठीक है ना, ज़मीन पे तो हैं।
<laughs>
हम कह रहे हैं कि फ्लाइट ज़मीन से ही उड़ती है, फिर ज़मीन पे ही आती है। तो ज़मीन ज़मीन नहीं छोड़िए, अपना काम करते रहिए।
बिल्कुल, ये बात बिल्कुल सही कही। बिल्कुल।
चलिए हम हमारे स- अ, हम मान लिए कि हम रिमोट में हैं, तो आज के डेट में रिमोट में तो सब लोग परेशान हैं।
सब लोग हैं। I think lockdown ने बता दिया।
ज़मीन हाँ, मैं भी बता रहा हूँ कि नहीं तनी पूछ लें कि नहीं के थिएटर में है खड़ा।
ये भी है।
बता दे कोई आज तक भोजपुरी के कलाकारों की बात कर रहे हैं, सबकी बात कर रहा हूँ मैं, अपनी फ़िल्म या अदर किसी अ, कलाकार की फ़िल्म थिएटर में बैठ के देख देखे हैं? कभी देखे हैं? देखते हैं? देखना चाहिए कि नहीं चाहिए?
बिल्कुल देखना चाहिए, तभी तो पता चलेगा।
हैं? जब हम अपनी चीज़ों को नहीं देख रहे हैं बैठ के, तो हम दूसरे पे उँगली उठाने वाले कौन होते हैं? तो बदलाव हमको अपने अंदर लाना है, दूसरे को बोलने से नहीं। तो हम सब लोग एक होके जब करेंगे, सब उनका वो देखें, उनका वो प्रमोशन करें, उनका वो करें, तब ना बढ़ेगा। कोई किसी को खाली बस लाइव आए बोल दें, लाइव आए बोल दें। हमारा भी लाइव उठा के देख लीजिए, कभी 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 किसी को कुछ आया क्या कि नहीं मेरे मुँह से निकला कि नहीं मैंने फलाने को ऐसे बोल दिया, ढिकाने को ऐसे बोल दिया।
जी, देखा। <laughs> बिल्कुल।
तो फिर मेरे बारे में भी मत भूलिए ना भैया। मैं प्यार करता हूँ और फिर ये सब हो जा रहा है, तो इंसान टूटता है अंदर से कि नहीं तकलीफ़ें होती हैं कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, अब नहीं होगा क्योंकि सब लोग समझदार हैं, हमसे ज़्यादा सीनियर हैं और वो लोग जो बोलते हैं हम लोग सुनते हैं, तो बस यही है कि नहीं सब लोग एक रहें।
नया गाना जो बनाया है, मैं देखी उसको, उसका थॉट कैसे आएगा और उसका वीडियो आएगा क्या?
सब कुछ आएगा।
अच्छा।
राइटर हैं, कुछ अ, बना देते हैं, हम तो हम थोड़ी लिखते हैं, गाने तो राइटर लिखते
लेकिन लग तो रहा है कि इसमें समर जी की दिल की बात बोली गई है।
<laughs> नहीं, राइटर लोगों का है, वो बनाते हैं, कुछ न कुछ चीज़ें उनको मिलती हैं तभी ना बनाते हैं, तो बनाए, गाया गया, हो गया। कोई किसी को नीचा दिखाने की बात नहीं है, ना किसी को अ, कुछ कहने की ज़रूरत है, बस हम लोग को मिल के एक रहना है, काम करना है।
क्या बात है। एंड ऑफ the result सबको मिल के रहना है और काम करना है। हमारे जो दर्शक हैं उनसे कुछ कहना चाहेंगे?
बस Unn Media को ढेर सारा प्यार दीजिए, नया-नया आप लोगों को अपडेट मिलता रहेगा क्योंकि खुशबू जी लखनऊ में हैं, नवाबों के शहर में, तो यहाँ तो आने के बाद रौनक ही रौनक दिखती है क्योंकि बहुत अच्छा लगता है।
बिल्कुल।
मैं भी जब भी लखनऊ आता हूँ तो मज़ा आ जाता है और यहाँ आप सब लोग ढेर सारा प्यार दीजिए samar singh को, Unn Media को, खूब सब्सक्राइब करके पूरा पहुँचाइए मिलियन में फटाफट।
अरे वाह! बस बोल दिया समर जी ने और हो गया।
<laughs>
खैर समर जी से जुड़े सारे अपडेट्स के लिए हमसे जुड़े रहिए क्योंकि अब समर जी लखनऊ में है तो पल-पल के अपडेट आपको मिलते रहेंगे और बहुत ही एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज भी आने वाले हैं। क्यों समर जी? आने वाले हैं ना?
जी, जी, जी। हाँ, आने वाले, आने वाले, पक्का।
बिल्कुल टाइम देने वाले हैं, अभी यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं कि वीडियो पे जाएगा।
हाँ, हाँ, नहीं आएँगे हम ऑफ़िस पे आएँगे और वहाँ से हम लोग करेंगे, आप लोगों के लिए जो भी फ़रमाइश होगी उसको पूरा करेंगे।
वाह वाह! बस यही चाहिए था। बस मैं चाहूँगी एक समर जी मेरे लिए गाना भी गा दें। आखिर में इसके बिना तो इनकम्प्लीट है। जब पहली बार आप मिले थे तब आपने बच गए थे, इस बार नहीं बचेंगे।
एक गाना हमारा आया हुआ है अभी वो धीरे-धीरे चल रहा है। अरे कि मारीला मेकअप पहिरला चूनर, अजाए के रेडी बा फॉर्च्यूनर। मेहरारू कहती है कि नहीं हमके घुमाना बनारस घुमा दा तो फिर वही बोलता है कि तो ये फॉर्च्यूनर वाला गाना आया हुआ है, ये राजा अ, चला अब घुमा दा हमके बनारस।
अरे वाह!
तो जो लोग नहीं सुने इस गाने को सुनिए, बहुत अच्छा गाना है और लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है।
हुँ। क्या बात है!
Thank you.
भैया इसको तो हम ज़रूर सुनेंगे।
<laughs> Thank you, thank you, thank you सबके हर हर Mahadev.
Thank you so much. Thank you. Har Har Mahadev.